हेलो जी, क्या हाल चाल है? So welcome back to my channel. आज मैं आपको एक चाइनीज़ मूवी जिसका नाम है टू कूल टू किल ये एक्सप्लेन करने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर से लाइक किया कीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी के चलते हैं अपने एक्सप्लेनेशन की ओर। मूवी की शुरुआत होती है एक माफिया ग्रुप से, जिसका बॉस हार्वी समुद्र के बीच बने एक बिल्डिंग को बॉम्ब से उड़ाने आया था। पर उसी बिल्डिंग में बने एक टावर पे एक हिटमैन को देखते हैं, जिसका नाम कार्ल है, जो हार्वी को मारने आया था। पर इससे पहले कि वो उसे मारता, हार्वी ट्रिगर दबाकर उस बिल्डिंग को ही उड़ा देता है और गन शॉट उसके कानों को छूकर निकल जाती है। नेक्स्ट सीन में हार्वी अपने असिस्टेंट जिमी के साथ हॉस्पिटल आता है कार्ल से मिलने, जिसे वो सभी एक वर्कर समझ रहे थे, जो ब्लास्ट से पहले बिल्डिंग से नहीं निकल पाया और उसकी चपेट में आ गया। डॉक्टर बताता है कि कार्ल की बोलने की एबिलिटी अभी के लिए जा चुकी है और धीरे धीरे वो अपनी आईसाइट भी खो देगा, जो जानकर हार्वी बहुत अफसोस करता है कि उसकी लापरवाही की वजह से एक आदमी का एक्सीडेंट हो गया और वो डॉक्टर को उसका बेस्ट इलाज करने को बोलता है। वहीं कार्ल था जो हार्वी को देखकर अंदर ही अंदर फूटे जा रहा था। वहीं जिमी हार्वी को बताता है कि जो चोट उसे कान पे लगी है वो शायद से गन शॉट की वजह से है, क्योंकि उन्हें उस जगह पे एक बुलेट भी मिली है और शायद उनके अपोजिशन गैंग ने कार्ल नाम के एक खूंखार हिटमैन को उसे यानी हार्वी को मारने के लिए हायर किया है। जो जानकर हार्वी अपने आदमियों को कार्ल को ढूंढने को बोलता है, पर प्रॉब्लम ये थी कि आज तक किसी ने कार्ल को देखा ही नहीं था तो उसे पकड़ना आसान नहीं था। पर हार्वी उसे धरती आसमान पाताल कहीं से भी ढूंढ कर लाने को बोलता है। वही असली कार्ल जो वहीं बेड पे उनके सामने पड़ा था, जिसे कोई नहीं पहचानता, वो अलग हाथों से गन का एक्शन करके हवा में ही गोलियां उड़ा रहा था, जिसे देखकर जिमी वाज लाइक, तू बड़ा कूद रहा है, जैसे तुझे कार्ल की सारी इन्फॉर्मेशन पता है, और उसके टूटे पैरों पे पिंच करके भाग जाता है। अगले सीन में हार्वी एंड ग्रुप एक फिल्म सेट पे आते हैं, जहां वो एक फेमस एक्ट्रेस मिलान और उसके भाई माइल को, जो एक फिल्म डायरेक्टर भी है, उसे कैप्चर कर लेते हैं। और हार्वी मिलान से बोलता है कि उसने उसकी फिल्म में पानी की तरह पैसे बहाए हैं, पर अभी तक रिटर्न में उसे एक फूटी कौड़ी भी नहीं मिली है, तो या तो वो उसके पैसे वापस कर दे या फिर उससे शादी कर ले। अब मिलान थी कि उससे शादी करने से रही तो उससे कुछ टाइम मांगती है, लेकिन तभी अचानक से वहाँ एक गन शॉट की आवाज़ आती है और हार्वी को लगता है कि कार्ल वहाँ भी उसे मारने पहुँच गया, पर उसका आदमी उसे बताता है कि सरदार गन शॉट नहीं बल्कि एक बलून फूटा है। और मिलान इतना तो समझ जाती है कि हार्वी कार्ल से डरता है और ये भी कि आज तक कार्ल को किसी ने नहीं देखा। तो उसके दिमाग में एक तूफानी आइडिया आता है और वो बोलती है कि कार्ल को तो वो बहुत ही अच्छे से जानती है, वो उसका डाई हार्ट फैन है। तो हार्वी उसके आगे एक शर्त रखता है कि अगर वो उसकी और कार्ल की मीटिंग करवा दे तो वो उसके सारे कर्जे माफ़ कर देगा, जिसके लिए मिलान भी तैयार हो जाती है। नेक्स्ट सीन में डायरेक्टर उससे बोलता है कि वो तो बहुत ही पहुंची हुई चीज़ निकली, उसकी पहचान तो डेडली हिटमैन से भी है, जिस पे मिलान बोलती है कि वो किसी कार्ल वाल को नहीं जानती, वो तो बस उसने हार्वी से बचने के लिए झूठ बोल दिया था। जो सुनकर तो डायरेक्टर मरा ही समझो, पर मिलान बोलती है कि उसने पहले ही यहाँ से भागने की प्लानिंग कर ली है पर इसके लिए उन्हें दस दिनों का वेट करना होगा और तब तक हार्वी के सामने किसी को फेक काल बनाकर पेश करना होगा। और तभी उनके पास चैंग नाम का एक जूनियर आर्टिस्ट आता है, जिसे एक्टिंग की ए भी नहीं आती, पर वो खुद को एक महान एक्टर समझता है, जो दुनिया की धूल में कहीं डूबा हुआ है। तो मिलान एक गेम खेलती है और बोलती है कि वो उसे यानी चैंग को अपनी अपकमिंग मूवी में as a lead actor sign करना चाहती है, जिसमें उसे एक हिटमैन का कैरेक्टर प्ले करना होगा, जिसका नाम काल है। जो सुनकर चैंग की खुशी का तो ठिकाना पूछो मत। डायरेक्टर उसे बताता है कि वो एक यूनिक टाइप की मूवी बना रहा है, जिसमें ना तो स्क्रिप्ट है, ना डायलॉग है और ना ही कैमरा है। एंड चैंग वाज लाइक, ये कैसी मूवी है? जिस पे डायरेक्टर उसे झाड़ पे चढ़ाता है और बोलता है कि सिचुएशन ही उनकी मूवी की स्क्रिप्ट है, उनकी भावनाएं ही उनके डायलॉग्स है और उनकी आंखें ही उनके कैमरा है। नहीं, कैमरा तो है पर वो सामने नज़र नहीं आएंगी, बल्कि वो सेट पे चारों तरफ लगी होंगी जो उन्हें हमेशा कैप्चर करती रहेंगी, बिल्कुल बिग बॉस की तरह उन्हें बस एक्टिंग करनी है। वो जानता है कि ऐसी मूवी में काम करना आसान नहीं है, इसीलिए तो उसने उसे सेलेक्ट किया है जो एक जन्मजात एक्टर है। जो सुनने के बाद तो चैंग सातवें आसमान पे पहुंच ही चुका था और बोलता है कि वो लोग एकदम सही आदमी के पास आए हैं, उसका तो जन्म ही एक्टिंग करने के लिए हुआ है, उसका खाना पीना हंसना रोना जीना मरना सब कुछ एक्टिंग है। अब बस वो लोग उसकी एक्टिंग स्किल्स को देखें, वो आग लगा देगा आग। अगले दिन उसे हार्वी से मिलवाने ले जाते हैं और चैंग एक अच्छे एक्टर की तरह अपने कैरेक्टर की पूरी तैयारी करके आता है और डायरेक्टर से बताता है कि उसका कैरेक्टर यानी कार्ल एक अनाथ है जिसे एक इटालियन आदमी ने पाल पोस कर बड़ा किया है और वो हिटमैन भी इसीलिए बना क्योंकि वो अपनी लाइफ में अकेला था। उफ, आंसू ना आ जाए मेरे। जिस पे डायरेक्टर बोलता है कि उसे कैरेक्टर में इतना डूबने की ज़रूरत नहीं है, बस जब तक कट ना बोला जाए एक्टिंग करते रहना है। सेट के चारों तरफ बिल्डिंग पे कैमरा लगे हुए हैं जो विंडो के थ्रू उन्हें कैप्चर करते रहेंगे। उसके बाद उसे हार्वी के पास लाया जाता है, जिसके आदमी पहले से ही अपने हथियार तैयार रखते हैं कि जैसे ही काल कोई गलती करे उसकी जान ले ले। और चैंग आते साथ ही बंदरों की तरह हार्वी के टेबल पे चढ़ जाता है और चाकू के साथ कोई सा तो अजीब सा स्टंट करता है और उसके इतने ओवर कॉन्फिडेंस को देखकर हार्वी भी उसे डरने लगता है। सभी उसे सच में काल ही समझते हैं। और हार्वी उससे पूछता है कि भला वो उसे किसके कहने पे मारना चाहता है, जिस पे चैंग बोलता है कि उसे नहीं पता कि वो क्या बातें कर रहा है और ये सारे डायलॉग्स वो विंडो की तरफ देख कर बोलता है क्योंकि उसके अकॉर्डिंग कैमरा तो वही है। वहीं हार्वी और उसके आदमी सोचते हैं कि भाई खिड़की के बाहर कौन सी दुनिया है। और तभी चैंग प्लास्टिक की बंदूक लेकर हार्वी पे अटैक कर देता है और सभी को लगता है कि वो रियल की बंदूक है और चैंग सभी को अपने हथियार नीचे रखने को बोलता है वरना बॉस की खोपड़ी उड़ा दी जाएगी। ये सीन मुझे सेवेंटीज़ एटीज़ की बॉलीवुड मूवी की याद दिला रहा था और चैंग हार्वी को धक्का देकर खिड़की के रास्ते भाग जाता है। बिल्कुल विनोद खन्ना की एक्टिंग सुपर। बाद में डायरेक्टर चैंग से बोलता है कि वाह, उसने तो कमाल ही कर दिया, लेकिन तभी जिमी उसे दोबारा बुलाने आ जाता है और डायरेक्टर चैंग से बोलता है कि वो रीटेक लेना चाहते हैं तो वो दोबारा से इस सीन को कर दे। जिसके बाद चैंग फिर से हार्वी के पास आता है और फिर से वही टेबल और नाइफ वाला स्टंट दोहराता है, जो देखकर हार्वी वाज लाइक ये खुद पागल है या उसका मजाक उड़ा रहा है।
और इस बार उसे उसके गैंग में शामिल होने को पूछता है, जिस पे चैंग भी डायलॉग चेंज करते हुए बोलता है कि वो एक मशहूर हिटमैन कार्ल है जो जिसके लिए काम करता है उसके लिए लॉयल रहता है। लेकिन इस बार हार्वी के आदमी पहले ही उससे उसकी गन छीन लेते हैं और हार्वी देखता है ये तो नकली है और उसके करेज की तारीफ भी करता है। पर Chang again unbelievable over acting करता है और सभी को डराने की कोशिश करता है और ये माफिया भी जाने कैसे माफिया थे जो उसे डर रहे थे। और तभी डायरेक्टर कट बोलता हुआ अंदर आता है और चैंग से अकेले में बात करता है कि उसे हार्वी से हाथ मिला लेना चाहिए, क्योंकि अगर विलेन उसे अभी ही मार देगा तो मूवी आगे कैसे बढ़ेगी। जिसके बाद चैंग हार्वी से हाथ मिलाने के लिए तैयार हो जाता है, पर जिमी को कुछ डाउट होता है और वो डायरेक्टर से पूछता है कि उसने कट क्यों बोला, जिस पे डायरेक्टर बोलता है कि कट कार्ल का निक नेम है, उसे एक इटालियन आदमी ने अडॉप्ट किया था, इसीलिए उसका नाम बहुत लंबा है, तो वो उसे शॉर्टकट में कट बुलाता है। तो जिमी हार्वी से बोलता है कि नेक्स्ट डे उसकी एक इटालियन क्लाइंट के साथ मीटिंग है और चूंकि कार्ल इटली में बड़ा हुआ है तो उसे इटालियन भी आती होगी, तो वो हेल्प के लिए उसे उसके साथ जाने दे, जिस पे चैंग भी तैयार हो जाता है।
जिसके बाद अगले सीन में मिलान और डायरेक्टर मिलकर उसे यानी चैंग को थोड़े थोड़े इटालियन वर्ड सिखाने लगते हैं। पर चैंग बोलता है कि उसे तो इटालियन आती है जी, एक अच्छा एक्टर वही होता है जो अपने कैरेक्टर को वही टच दे जो उसे आता हो। अगर उसे इटालियन नहीं आती तो भला वो खुद को इटालियन क्यों बताता।
जो जानकर डायरेक्टर उससे रिक्वेस्ट करता है कि मेरे भाई अगले सीन में तुझे हीरो बनने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो बस एक ट्रांसलेटर का काम करेगा और अपनी तरफ से एक भी डायलॉग नहीं जोड़ेगा, जिस पे चैंग तैयार हो जाता है। और अगले सीन में जिमी के साथ इटालियन क्लाइंट से मिलने एक कैफ़े में आता है, जिनके साथ उनकी गन की कोई डील होनी थी। और चैंग जिमी से बोलता है कि उसे पता है कि मशीन दरवाजे के पीछे लगी है, क्योंकि वहाँ से पूरे रूम को शूट करने में आसानी होगी। अब गन से यहाँ पे चैंग का मतलब था कैमरा से, पर जिमी उसे मशीन गन समझ रहा था क्योंकि उसने सच में दरवाजे के पीछे एक मशीन गन रखी हुई थी, क्योंकि उसे चैंग पे बिल्कुल भरोसा नहीं था। और जब क्लाइंट वहाँ आते हैं तो चैंग बस एक ट्रांसलेटर का काम करता है, पर उसमें भी वो सबको बहुत इरिटेट करता है। और जब क्लाइंट पैसों के बदले गन मांगता है तो चैंग उन्हें एक इमेजिनरी गन दिखाता है और जिमी से बोलता है कि असली वाली काफ़ी भारी थी तो उसने हटा दीजिए, वो बाद में उसे स्पेशल इफेक्ट डालकर ऐड कर सकते हैं। और बाकायदा एक इमेजिनरी गन को लोड करके शूट करके और अनलोड करके दिखाता है। भाई वाह, जो देखकर क्लाइंट नाराज़ होता है और यहाँ दोनों ग्रुप में फायरिंग स्टार्ट हो जाती है और चैंग वो मशीन गन उठाकर अंधाधुंध फायरिंग स्टार्ट कर देता है। अब उसे क्या पता कि गन असली है, उसे तो मज़े आ रहे थे। और अजीब बात ये थी कि गोली किसी को लगती भी नहीं। खैर बाद में जिमी देखता है कि जो पैसे क्लाइंट लेकर आया था वो सभी नकली थे, तो उसे लगता है कि कार्ल यानी चैंग को पहले से ही इस बात की जानकारी थी, वो उसे बहुत ही पहुंची हुई चीज़ समझता है। तो अगले सीन में वो हार्वी के पास पहुंचता है और उसे पूरी बात बताता है, जिस पे हार्वी उसे चैंग पे नजरें रखने को बोलता है ताकि वो उनके साथ कोई चालाकी ना कर सके। इधर चैंग था जो डायरेक्टर से जिद कर रहा था अपनी एक्शन सीन की फुटेज देखने के लिए, पर डायरेक्टर बोलता है कि वो फुटेज दिखाकर उसे डिस्ट्रैक्ट नहीं करना चाहता, वो कैमरा वैमरा सब भूल जाए, बस अपने एक्टिंग पे ध्यान दे, वो बहुत ही अच्छा कर रहा है। लेकिन उसे डाउट ना हो इसीलिए एक ड्रामा करता है वो एक कैफ़े में चल रहे शूटिंग को रुकवा कर सभी को बाहर कर देता है और फिर उसकी यानी चैंग और मिलान की एक रोमांटिक सीन को शूट करता है। वहीं जिमी दूर से ये सब कुछ देख लेता है। रात चैंग के पेरेंट्स उससे मिलने आते हैं और चैंग उन्हें मिलान से भी मिलवाता है और उसकी मॉम उसे बताती हैं कि चैंग उनका अपना बेटा नहीं है, बल्कि वो उनके बेटे का दोस्त है। उनका बेटा पाँच साल पहले ही एक एक्सीडेंट में मर चुका था, पर चूँकि उनके हस्बैंड ब्लाइंड है और उन्हें बहुत सारे हेल्थ इश्यूज भी हैं, इसीलिए उन्होंने उन्हें कभी भी अपने बेटे की जानकारी नहीं दी। लेकिन तब से चैंग उनके साथ उनका बेटे बनने की एक्टिंग कर रहा है और वो भी उसे अपने बेटे के जैसा प्यार करती हैं। पर ये बात जानकर मिलान को चैंग के लिए बुरा लगता है। उसे ये भी एहसास होता है कि वो उसके साथ गलत कर रही है। वो उसे एक बुरा एक्टर मानती थी, पर आज उसकी एक्टिंग की वजह से ही एक आदमी के चेहरे पे स्माइल है। बाद में जब वो अपने रूम में वापस आती है तो वहाँ जिमी पहले से ही मौजूद था, जिसे अब तक पता चल चुका था कि चैंग बस एक एक्टर है और काल बनने की एक्टिंग कर रहा है। और वो मिलान के आगे एक शर्त रखता है कि वो चैंग को वैसे ही एक्टिंग करते रहने दे, पर जैसे वो चाहता है वैसे, वरना वो उसे और डायरेक्टर को मार देगा। यहाँ हमें ये भी पता चलता है कि जिमी ही हार्वी को मरवाना चाहता है ताकि वो लीडर बन सके, और उसी ने कार्ल को हायर भी किया था, पर वो उसे पहचानता नहीं है। पर मिलान ऐसा नहीं करती और अगले सीन में चैंग को वहाँ से चले जाने को बोलती है, ये बोलकर कि वो शूटिंग बंद कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पैसों की प्रॉब्लम आ रही है। तो चैंग बोलता है कि वो अपना पे चेक गिव अप कर देगा, इवन उसके पास जितनी भी सेविंग्स है वो सभी लगा देगा, पर वो शूटिंग न रोके। पर मिलान बोलती है कि उसे एक्टिंग एकदम नहीं आती, वो बिल्कुल घटिया एक्टर है, लेकिन फिर भी अगर उसे एक्टिंग करनी है तो कहीं और करे, यहाँ उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। हालांकि वो उसे हर्ट नहीं करना चाहती थी, पर उससे रूडली इसलिए बात करती है क्योंकि उसे और डेंजर में नहीं डालना चाहती थी। पर चैंग भाई साहब का तो दिल ही टूट जाता है। अगले दिन मिलान जिमी को बताती है कि चैंग वापस जा चुका है, तो वो डायरेक्टर को मारने चल देता है, पर तभी चैंग वहां आ जाता है और उसे लगता है कि शूटिंग फिर से रिज्यूम हो गई है। तो जिमी उसे बताता है कि अब वो मूवी में इन्वेस्ट कर रहा है तो उसे उसके अकॉर्डिंग एक्ट करना होगा, जिसमें चैंग पहले तो तैयार नहीं होता क्योंकि वो मेल लीड है, भला वो कैसे किसी सपोर्ट एक्टर के अंदर में काम कर सकता है। लेकिन पैसा बोलता है भाई साहब, वो मान जाता है। जिसके बाद जिमी उसे नेक्स्ट सीन के बारे में बताता है, जिसमें उसे हार्वी को मारना होगा क्योंकि मूवी के अकॉर्डिंग अगर वो नहीं मारेगा तो हार्वी उसे मार देगा। और अगले सीन में चैंग हार्वी के पास आता है, जो उस वक्त अपने आदमियों के साथ कार्ड खेल रहा था। तो चैंग भी थोड़ी देर उसके साथ खेलता है और फिर उसे शूट कर देता है। पहले तो उसे लगता है कि हार्वी मरने की एक्टिंग कर रहा है, पर फिर जल्दी ही समझ जाता है कि जो गन उसके हाथ में है वो असली है। जिसके बाद हार्वी के आदमी उसे पकड़ लेते हैं और उनके बॉस को मारने के इल्ज़ाम में उसे जिंदा ही ज़मीन के नीचे गाड़ने चल देते हैं। वहीं मिलान जिमी से रिक्वेस्ट करती है चैंग को छोड़ देने के लिए, जिसके बदले में जिमी उससे शादी करने का ऑफर सामने रखता है और मिलान इसके लिए तैयार हो जाती है। जिसके बाद चैंग को उसके सामने लाया जाता है, जो अब तक समझ चुका है कि उसके साथ धोखा हुआ है, यहाँ कोई शूटिंग वूटिंग नहीं चल रही थी। और मिलान उसे उसके मेहनत के पैसे देकर गुड बाय बोलती है और चैंग भी बिना कुछ कहे हंसता हुआ वहां से चला जाता है, पर इतना ज़रूर समझ जाता है कि मिलान उसे बचाने के लिए खुद को सेक्रीफाइस कर रही है। लेकिन उसके बाद से उसकी लाइफ से स्माइल गायब हो जाती है। वो थोड़े बहुत मूवीज़ में छोटे मोटे रोल तो करता है, पर उसके अंदर एक्टिंग को लेकर वो इंटरेस्ट नहीं दिखती। और एक दिन उसे एक डायरेक्टर मिलता है वो मिलान का भाई नहीं, ये दूसरा डायरेक्टर है जो उसे अपनी मूवी में लीड रोल ऑफर करता है, जिसमें उसका कैरेक्टर एक हिटमैन का है। जो सुनकर चैंग को पुरानी बातें याद आने लगती हैं और वो डायरेक्टर से पूछता है कि उसकी मूवी में स्क्रिप्ट, डायलॉग, कैमरा है या नहीं, जिस पे डायरेक्टर बोलता है कि भला उसके बिना मूवी कैसे बन सकती है। पर वो कहते हैं ना कि दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। तो चैंग उससे एक आखिरी सवाल पूछता है कि भला वो उसे रोल क्यों दे रहा है, जिसके बाद वो डायरेक्टर उसे एक फुटेज दिखाता है जो तब की थी जब मिलान का भाई उसकी और मिलान की एक कैफे में रोमांटिक सीन शूट कर रहा था, ताकि उसे कोई डाउट ना हो। तब वो कैमरा ऑन रह गया था और सब कुछ उसमें रिकॉर्ड हो गया था। और वो डायरेक्टर बोलता है कि उसके यानी चैंग के अंदर एक्टिंग की कोई स्किल नहीं है, पर उसके अंदर काबिलियत है और अगर उसे अच्छे से सिखाया जाए तो वो एक अच्छा एक्टर बन सकता है। पर उस फुटेज को देखकर चैंग को मिलान की याद आने लगती है। उसे लगता है कि उसे उसकी हेल्प करनी चाहिए और इसीलिए वो इतने बड़े ऑफर को भी ठुकरा देता है। और अगले सीन में सीधा मिलान के भाई यानी डायरेक्टर के पास पहुंचता है, जो उसे मिलान और जिमी की शादी के बारे में बताता है। तो चैंग उसके साथ मिलकर एक प्लान बनाता है और शादी वाले दिन खुद ही प्रीस्ट बनकर चर्च पहुंच जाता है और चर्च के बाहर एक फेक अटैक का सीन क्रिएट करता है, जिस वजह से जिमी और उसके आदमी चर्च के अंदर ही ट्रैप हो जाते हैं और नेगोशिएशन के नाम पे खुद ही चर्च के बाहर जाता है और खुद की फेक किलिंग दिखाता है, जिससे जिमी और उसके आदमी और डर जाते हैं। उसके बाद चैंग खुद ही एक इटालियन माफिया बनकर वापस से अंदर आता है और बताता है कि उसे उस आदमी की तलाश है जिसकी वजह से पिछली बार उसके आदमियों पर अटैक हुआ था, यानी कि काल की तलाश है, और डायरेक्टर को काल समझकर अपने साथ ले जाता है और उसकी भी फेक किलिंग दिखाता है। जिसके बाद वो जिमी से बोलता है कि वो उसे और उसके आदमियों को छोड़ देगा अगर वो मिलान को उसके बॉस से मिलवा दे, क्योंकि वो उसका बहुत बड़ा फैन है, जिसके लिए जिमी तैयार हो जाता है और चैंग मिलान को लेकर वहां से भाग जाता है। और जब जिमी बाहर आता है तो पता चलता है कि उसके साथ तो धोखा हुआ है। वहीं चैंग, मिलान, डायरेक्टर और उसके आदमी एक शिप से वहां से भागने की कोशिश करते हैं, पर तभी जिमी भी वहां अपने आदमियों के साथ आ जाता है, जो पहले तो चैंग को अच्छे से पीटता है, पर चैंग भी उन्हें हैंड ग्रेनेड दिखाकर डराने की कोशिश करता है, जो इत्तेफाक से असली निकलती है। उसके बाद सभी के बीच में एक फनी सी फाइट होती है और चैंग सभी को बताता है कि हार्वी को जिमी ने ही मरवाया है, पर जिमी इस बात से इनकार करता है और सभी को चैंग के खिलाफ भड़काता है कि उसने उनके लीडर यानी हार्वी को मारा है। पर तभी वहाँ हार्वी खुद ही आ जाता है, वो भी काल के साथ। दरअसल होता यह है कि जिमी हार्वी को मरा हुआ समझकर पानी में फेंक देता है, पर कुछ फिशरमैन उसे बचा लेते हैं और उस हॉस्पिटल में एडमिट कर देते हैं जहाँ पे काल पहले से एडमिट है। और होश आने पर वो काल को ही ढूंढता है जो उसके बगल वाले बेड पे ही पड़ा था, जिसकी आवाज़ वापस आ चुकी थी पर आई साइट जा चुकी थी। और वो उसे पूरी सच्चाई बताता है कि जिमी ने ही उसे मारने के लिए उसे हायर किया था। जिसके बाद होना क्या था, हार्वी के आदमी जिमी को उठाकर जिंदा ही समुद्र के अंदर फेंक देते हैं। उसके बाद कहानी कुछ आगे आती है। हम मिलान और चैंग को देखते हैं जो अब सच में एक साथ एक मूवी में काम कर रहे हैं, जिसमें हार्वी ही अपने पैसा इन्वेस्ट करता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो इस मूवी की एक्सप्लेनेशन यहीं पे होती है खत्म। आपको मूवी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और मुझे इनकरेज करने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिए। सायोनारा।